तो ये वाला क्वेश्चन देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि अगर तुम यहाँ से देखोगे कि two thin lens made of same focal length, focal length यहाँ पे सेम है but one is convex and another is concave. तो एक कन्वेक्स है और दूसरा concave है, ये हमें ध्यान देना है, ठीक है। एक कन्वेक्स है दूसरा हमें concave है। They are placed in contact with equivalent focal length, मतलब दो लेंस को जोड़ोगे तो एक सिंगल लेंस मिलेगा और उस सिंगल लेंस की focal length हमें कैलकुलेट करनी है। तो ध्यान रखना कि जो ये जो पहला वाला लेंस है, ये वाला लेंस एक कन्वेक्स है, इसके साथ सेम रेडियस ऑफ कर्वेचर का मुझे concave ऐड करना है। तो concave जो होगा इसके साथ वो कुछ ऐसा दिखेगा जुड़ने के बाद, ठीक है ना, ऐसा कुछ concave. तो ये अपने पास दो लेंस आ गए, एक कन्वेक्स और एक concave, ठीक है ना। तो ये वाली जो लेंस है, this is, this lens is convex and this is the concave. इसकी focal length f है, एफ वन है, जो कि पॉजिटिव होती है, और इसकी अगर focal length एफ टू है जो कि निगेटिव होती है, और ये दोनों एफ के माइनस एफ के बराबर होगा और ये प्लस एफ के बराबर होगा। तो one upon focal length of this combination one upon F one plus one upon F two, इन दोनों को जोड़ोगे तो सिंगल लेंस मिलेगा यार। तो वन उसकी focal length कितनी होगी, मैंने दो को जोड़ा तो मुझे तीसरा लेंस मिला, हमको नहीं पता वो क्या हो, क्या मिलेगा, लेंस मिलेगा क्या मिलेगा। One upon F minus one upon F, मतलब ये कट कुट के ज़ीरो हो गया। तो इसका मतलब focal length of this combination one upon zero, one upon zero जो है टेंड करेगा इन्फिनिटी को, तो जो focal length है वो टेंड करेगी इन्फिनिटी को। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो फर्स्ट ऑप्शन है वो सही हो जाता है। इन्फिनिटी का मतलब ये हुआ कि अगर इन दोनों लेंस को जोड़ते हो, ध्यान से समझना, फिजिकल मीनिंग समझाता हूँ, अगर इन दोनों लेंस को जोड़ते हो तो एक ग्लास का प्लेट मिलेगा, एक ग्लास सिंपल ग्लास प्लेट की तरह बिहेव करेंगे, जिस पे अगर पैरेलल रे डालोगे तो वो focal length सेम है, वो इन्फिनिटी को चली जाएगी, इन्फिनिटी को कंजर्व होगी, ये इन्फिनिटी को मिलेगी पैरेलल बीम डालोगे तो। जो कॉम्बिनेशन है वो concave भी हो सकता है, कन्वेक्स भी हो सकता है, या प्लेन ग्लास प्लेट भी हो सकता है, डिपेंड करता है कॉम्बिनेशन एफ का focal length कैसा होगा, ठीक है ना। Thank you.